Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
हमें यहाँ एक क्वेश्चन गिवन है, which of the following changes requires a reducing agent. हमारे पास चार एग्जाम्पल्स यहाँ गिवन है, पहला एग्जाम्पल, दूसरा एग्जाम्पल, तीसरा एग्जाम्पल एंड चौथा एग्जाम्पल। हमें इनमें से क्या ढूंढना है कि इनमें से कौन सा रिएक्शन है जिसको reducing agent की ज़रूरत है। तो चलिए थोड़ा कॉन्सेप्ट पे ध्यान देते हैं। Reducing agent की ज़रूरत कब पड़ती है? Reducing agent करता क्या है? हमें पता है reducing agent क्या करता है, खुद ऑक्सीडाइज होता है और किसी और को रिड्यूस करता है। यानी reducing agent का काम करना है, reducing agent का काम क्या होता है? To reduce someone, to reduce someone. तो reducing agent क्या करेगा? किसी को रिड्यूस करेगा। इसका मतलब रिएक्शन में पहले से ही कोई ऐसा होना चाहिए जो रिड्यूस होना चाहता हो। इसका मतलब उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कम होनी चाहती हो। इसका मतलब ऐसा हमें चीज, ऐसा हमें रिएक्शन ढूंढना पड़ेगा जिसमें रिडक्शन हो रहा हो, जिसमें रिडक्शन हो रहा, हो रहा हो, जिसमें रिडक्शन होना चाहता हो। अगर वो कोई एलिमेंट इन चारों रिएक्शंस में कोई एलिमेंट रिड्यूस होना चाह रहा है, किसी की रिडक्शन हो रही है, तो उस रिएक्शन को हैपन होने के लिए क्या करना पड़ेगा? कोई reducing agent की जरूरत पड़ेगी। तो इसलिए हमें ढूंढना है कि इनमें से कौन रिड्यूस हो रहा है, कौन सा रिएक्शन रिड्यूस हो रहा है। अगर कोई रिड्यूस हो रहा है तो वहाँ पर रिड्यूस, उसको रिड्यूस करने के लिए reducing agent की जरूरत पड़ती है। तो चलिए इन चारों में ढूंढते हैं कहाँ पर रिडक्शन हो रहा है। जहाँ पर रिडक्शन होगा वहाँ reducing agent की जरूरत पड़ेगी, जहाँ पर ऑक्सीडेशन हुआ वहाँ ऑक्सीडेशन की जरूरत पड़ेगी। चलिए एक एक करके ढूंढते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल क्या है, H three A S O three से H A S O four minus two. तो इसमें हम देख सकते हैं यहाँ ए एस की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, ऑक्सीजन की टू होती है, थ्री टू या सिक्स, और हाइड्रोजन की थ्री होती है, प्लस थ्री, तो माइनस थ्री काउंटर करने के लिए प्लस थ्री चाहिए। सिमिलरली यहाँ पर कितनी होगी, eight minus two six plus one five, तो यहाँ फाइव होगी। तो इसका मतलब क्या हो रहा है, यहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, लेकिन हमें चाहिए क्या, रिड्यूस, हमें रिड्यूस होना चाहिए। तो इसका मतलब हमें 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 रिडक्शन की जरूरत है। इसका मतलब यहाँ ऑक्सीडेशन हो रहा है, इसका मतलब इसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की जरूरत होगी, ऑक्सीडेंट की जरूरत होगी, यहाँ रिडक्शन की, रिडक्टेंट की जरूरत नहीं होगी। तो ये हमारा आंसर नहीं है, ये गलत आंसर है। चलिए पार्ट बी देखते हैं। B R O three minus से बी आर ओ माइनस, देखिए यहाँ पर ब्रोमीन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फाइव से प्लस वन जा रही है, इसका मतलब यहाँ देखिए यहाँ रिडक्शन हो रहा है, तो यहाँ reducing agent की जरूरत पड़ेगी। तो ये हमारा करेक्ट आंसर है। तो हमारा आंसर तो मिल गया, हम चेक करते हैं बाकी दोनों में भी हो रहा है कि नहीं हो रहा है। चलिए C R O four minus two से C R two O seven minus two, यहाँ देखिए क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स है, यहाँ भी प्लस सिक्स है, तो यहाँ तो नहीं चाहिए हमें। A L O H whole three से A L O H whole four minus, यहाँ भी देखिए एल्यूमिनियम की ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज नहीं हो रही है, तो यहाँ भी reducing agent की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो हमारा आंसर क्या होगा, B R O three minus.